खरकौन जिले में आपरसन सिकंजा के तहे तीन अलग अलग थाना छेतरों में किसानों के मोटर पंप चोरी मामले में नो लोगों गिरफतार किया है दरसल सनावत बेडिया और करही थाना शेतर के अंतरगत मोटर पंप चोरी की शिकायत बार बार मिल रही थी जिसे लेकर पुलिस ने टीम गठित करके नो लोगों को गिरफतार किया साथ ही एक कबारी को पकड़ा जो मोटर पंप से तामबे का तार काट कर बैसता था जबकि जबत सुदा मसरूका की कुल कीमत 3,50,000 रुपे बताई जा रही है इस जोरान अतिरिक्त पुलिस सदिक्षक जितेंदर सिह पवार ने बताया कि किसान भाईयों की समस्या को देखते हुए पुलिस सदिक्षक के निर्देशन में इस बड़ी कारिवही को अंजाम दिया और आरोपियों से सखन पुछताच की जा रही है खरगाउन से जैनत गुपता की रिपोर्ट पुलिस सदिक्षक महुदय ने इसको गंभीरता से लेटे हुए इसमें टीम कठीट की जिसमें हमारे है एस ज्डियोपी बढ़वा श्री विनोद दिक्षित साब थाना प्रभारी सनावत मंसाराम रोम्रे साब थाना प्रभारी बेडिया गोपाल निकवाल साब और थाना प्रभारी करही परमानन गोयल साब को इस ओपरेशन सिकंजा में लगाया चुकि मोटर पंप जो है क्रशकों के ही होते हैं और ये उनकी घरे पसीने की कमाई से ख़िदे वह हैं और ऐसी वारदातों से उनका मनोबल तूटता है इनी घटनाओं को देखते वे हमारी टीम ने लगाता निगरानी रखते वे मुगवीर की सूचना और चोरों की जानकर इत्राथ कर तीनों धानों ने गेंगो को पकड़ा है जिसमें टोटल नौ अरोपी हैं और एक कवाडी को गिरफतार किया है जिन से बीस मोटर पंप जब्त किया है इसमें एक जनरेटर भी है ये हमारे धरगोल कुलिस की एक बहुत बड़ी सफलता है और अलगातार हम लोग ऐसे अ क्यों को पकड़के नकेल कैसने का काम करते रही है में अर् हमारे चाना समय में चार आरोपी को घंवालिया चली सब्सक्राइब तीन आरोपी दरही छेत्र के हैं जिसमें गबाडी की है ठीक सर थैंक यू हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चेनल को सबस्क्राइब परें और पास में लगें डेल आइपोन को दबाना बिल्कुल भी ना फुलें